हमेशा एक बात आप सबसे कहती हूँ कि जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है या जिन माता पिता के बच्चों के विवाह में देरी हो रही है, विवाह योग बन ही नहीं रहा है, उनको एक तो विष्णु भगवान की पूजा का जब जब भी मौका मिले, जब जब भी उनको समय मिले, उन्हें ज़रूर करनी चाहिए। चाहे किसी भी रूप में करें, अपने घर में करें, चाहे विष्णु भगवान के चित्र के सामने, मूर्ति के सामने, या केले की जड़ में करें या तुलसी की जड़ में करें, यहाँ विष्णु भगवान का वास है। इसके साथ ही पीपल की जड़ में भी विष्णु भगवान का वास है, आप यहाँ भी कर सकते हैं। विष्णु भगवान की पूजा से बच्चों के तुरंत विवाह योग बनते हैं। और इसके साथ ही अगर आप भोलेनाथ माँ पार्वती की पूजा करते हैं तो शुक्रदेव प्रसन्न होते हैं, चंद्रदेव प्रसन्न होते हैं, दोष मिटते हैं हर प्रकार के बच्चों की जन्म कुंडली से। अब जिस प्रकार से कि 25 तारीख को दो संयोग एक साथ बैठ रहे हैं, 25 सितंबर को, यानी कि सोमवार है भोलेनाथ माँ पार्वती का, भाद्रपद शुक्ल पक्ष की ग्यारस है, यानी कि एकादशी है जिसे कहते हैं। उस एकादशी के दिन आप विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की पूजा भी कर सकते हैं, आप केले की जड़ में पूजा कर सकते हैं, आप तुलसी जी में पूजा कर सकते हैं, पीपल में पूजा कर सकते हैं और इसके साथ ही भोलेनाथ माँ पार्वती की पूजा एक साथ कर सकते हैं। तो इतना बड़ा जो संयोग आया है, इसमें आप एक छोटा सा काम करें जो मैं आज बता रही हूँ। उस छोटे से काम से आप देखेंगे कि एक तो जो बच्चों की जन्म कुंडली में जितने भी दोष होते हैं, दोष किससे होते हैं? राहु, केतु, शनि, कई बार सूर्य भी दोष बनाते हैं। तो ये जो दोष बन रहे होते हैं, एक तो ये दोष दूर हो जाएंगे, दूसरा उसके साथ ही आपके बच्चों के शुक्र मजबूत होंगे, गुरु मजबूत होंगे और शुक्र और गुरु के मजबूत होते ही बच्चों का विवाह योग बनेंगे। अगर विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की चित्र ना हो आपके घर में तो कृष्ण भगवान माँ राधिका का हो, तो वहाँ पर भी आप एकादशी के दिन पूजा कर सकते हैं। एकादशी के दिन कृष्ण भगवान की पूजा बहुत सर्वमान्य मानी गई है। इसके साथ ही भोलेनाथ माँ पार्वती को आप जल जरूर अर्पित करें उस दिन, वो भी जल में काले तिल डालकर, काले तिल डालकर उनको जल अर्पित करें, सारे दोष एक साथ दूर होंगे, बच्चों के तुरंत विवाह योग बनेंगे। ये तो आप दिन में कर सकते हैं। जो मैं उपाय बताने जा रही हूँ वो आप सूर्यास्त के समय संध्या काल में इस उपाय को करें, बच्चों का एक ही रात में विवाह योग बनेगा, एक ही रात में सारे दोष दूर होकर और तुरंत विवाह योग बनेगा। और आप देखेंगे कि अगले ही दिन से रिश्तों की बातें चलनी शुरू हो जाएंगी, नए रिश्ते आएंगे। आपको उपाय बताना शुरू करती हूँ, उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। आप क्या करिएगा, एक तो जल झूलनी एकादशी यानी कि डोल ग्यारस कहते हैं जिसे, वो है। इसके साथ ही सोमवार का दिन है, गणपति भगवान का जन्मोत्सव चल रहा है जो कि अनंत चतुर्दशी तक चलेगा। देखिए कितने संयोग मिले हैं आपको एक साथ बच्चों के विवाह योग बनाने के लिए। आप करिए क्या कि सबसे पहले आपको कहूँगी कि सुबह में आप दिन भर में पूजा कर लें, तुलसी जी की करें, केले की करें, आप जल अर्पित कर सकते हैं, जल अर्पित करें और दीपक जरूर जलाएं। अब जो हमारा मेन उपाय है वो शाम को करिएगा। आपके पूजा घर में बैठिएगा, नहा धोकर एक बार नहा जरूर लीजिएगा पूजा घर में बैठने से पहले। इस उपाय को बच्चे भी कर सकते हैं, माता पिता भी कर सकते हैं, लेकिन लास्ट में जाके बच्चों को ही इस उपाय को अपने प्रयोग में लेना होगा। माता पिता इस उपाय की शुरुआत कर सकते हैं। किस प्रकार से सूर्यास्त जैसे ही हो जाए, नहा धो के पूजा घर में बैठे, सामने कृष्ण भगवान माँ राधिका का चित्र हो या आपके सामने विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी का चित्र हो, उनके सामने बैठिएगा। और सामग्री आपके पास जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए आपके पास एक चम्मच सौंफ, इसके साथ ही दो इलायची और दो तुलसी के पत्ते। दिन में तुलसी के पत्ते ले लीजिएगा। वैसे एक बात आपको याद दिला दूं, शायद मैंने पहले वाले किसी वीडियो में भी ये बात कही होगी कि एकादशी के दिन कभी भी तुलसी मत तोड़िए। उनके नीचे टूटे हुए पत्ते पड़े हों उनको उठा लीजिए या पहले दिन ही तोड़ के रख लीजिए। जैसे कि अगले पहले दिन सोम रविवार रहेगा, सोमवार से पहला दिन, तो आपको तब भी नहीं आप तोड़ पाएंगे। रविवार के दिन भी तुलसी नहीं तोड़ी जाती है। तो नीचे पड़े हुए कोई भी पत्ते हों, चाहे सूखे हों चाहे गीले हों, कैसे भी हरे पत्ते हों, वो ले लीजिएगा। उनको लेने के बाद आप प्रयोग में उपाय में ले सकते हैं। अब आपको क्या करना होगा, विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी के आगे आपको बैठ जाना है और बैठने के बाद सबसे पहले गणपति बप्पा को याद करिए। उनके दिन चल रहे हैं, दस दिन तक उनकी पूजा होगी, इसलिए उनको याद करें सारी विघ्न बाधाओं को दूर करने के लिए। अब आप क्या करें, आपके सामने एक घी का, शुद्ध देसी घी का दीपक प्रज्वलित कर लें। और हमेशा मनोकामना पूर्ति के लिए जैसा कि मैं बताती हूँ, आटे का दीपक ही प्रयोग में लें तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा आप चलो दूसरा भी कोई दीपक ले सकते हैं। और ये दीपक लेने के बाद आप पूजा घर में बैठें। अब यहाँ बीच में हम तुलसी जी जब हमें सामने दिखाई दे रही हैं तो मैं एक बात कहना चाहूँगी, अगर आपके घर में कृष्ण भगवान माँ राधिका की फ़ोटो ना हो, विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की फ़ोटो ना हो, तो तुलसी जी अगर गमला हो, क्यारा हो आपके घर में, तो वहाँ भी इस उपाय को कर सकते हैं। दीपक प्रज्वलित करना होगा आपको और इसके साथ ही आपको वहाँ पर तुलसी तो तोड़नी ही नहीं है, दिन में भी नहीं और शाम को भी नहीं, जल भी नहीं देना है सूर्यास्त के समय संध्या काल में। इसलिए वहाँ पर एक दीपक प्रज्वलित करें आटे का। और इसके साथ ही ये जो चीज़ें मैंने बताई थी, एक चम्मच सौंफ, उसके साथ ही दो इलायची और इसके साथ ही आपको चाहिए दो तुलसी के पत्ते। अब ये चीज़ें लेकर आप तुलसी माता के क्यारे में भी उपाय कर सकते हैं, आप अपने पूजा घर में भी कर सकते हैं। तीनों चीज़ें हाथ में लेके माता पिता हों चाहे बच्चे हों, आप भगवान के आगे शीघ्र विवाह की कामना करें। सौंफ जो है ना आपके पास, जो सौंफ होती है खाने की, खाना खाने के बाद हम खाते हैं, वो सौंफ आपके तीन दोषों का दमन करेगी जन्म कुंडली में, राहु, केतु और शनि, तीनों का दमन करेगी, तीनों का को हटाएगी, उनको समाप्त करेगी। और जो आपके हरी इलायची है शुक्र को मजबूत करेंगे। तुलसी माता के दो पत्ते जो हैं वो विष्णु भगवान को यानी कि आपके गुरु को स्ट्रॉन्ग करेंगे। ये तीनों चीज़ें आपको विष्णु भगवान के आगे अर्पित करनी है अपने विवाह की कामना को लेकर, एक दीपक प्रज्वलित करके। उसके बाद से वो वहाँ पड़ा रहने दीजिएगा। भगवान के आगे ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का, ओम क्लीं कृष्णाय नमः का जप कुछ भी कर सकते हैं आप। 21 बार करें, 108 बार करें, जितना भी आपका मन करे उतना करें। करने के बाद अब इन चीज़ों को उठा के रात को सोते समय बच्चे एक पुड़िया बांध लें इस चीज़ की, और पुड़िया बांधने के बाद अपने तकिए के नीचे रख के सोएं। पूरी रात भर में जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होगी आपके आसपास की, आपकी जन्म कुंडली में होगी, वो सारी दूर होगी। पॉजिटिव ही पॉजिटिव आपके आसपास रहेगा, अट्रैक्शन बनेगा एक आप में। सुबह उठते ही आप देखना आपको एक अच्छा, बहुत अच्छा फील होगा और आपके मन में एक आनंद का संचार होगा। और इसके साथ ही आपके रिश्ते की बात चलना शुरू हो जाएगी, रिश्ते की बात आना शुरू हो जाएगी, रिश्ता तय होना शुरू होगा और शीघ्र विवाह योग बनेगा आपका। विवाह भी बहुत जल्द कुछ ही दिनों में पक्का हो जाएगा। इस चीज़ को आप अपने तकिए के नीचे अगर अनंत चतुर्दशी तक रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा आप जब चाहें इसको मनोकामना पूर्ति होने के बाद पानी के नीचे, पानी में बहा के आ सकते हैं या पीपल के नीचे छोड़ के आ सकते हैं। आपकी तुरंत मनोकामना पूर्ण होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखना कभी भी मत भूलना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।